हेलो दोस्तों, आशा करता हूँ आप सब बढ़िया और स्वस्थ होंगे और आपकी तैयारी जो है वो पूरी हो चुकी होगी। तो दोस्तों HP police constable exam के लिए हम लेके आए हैं दोस्तों अंतिम Mock Test. तो दोस्तों अंतिम Mock Test रहने वाला है ये, और इसमें हम कुल अस्सी प्रश्न डिस्कस करने जा रहे हैं जो कि इंग्लिश, रीजनिंग, साइंस और hp_gk से संबंधित रहेंगे। और ये जो हमारी क्लास है दोस्तों ये फोर्टी फोर्थ क्लास है। अगर इससे पहले की फोर्टी टू क्लासेस आपने नहीं देखी हैं तो आप हमारी प्लेलिस्ट को चेक कर सकते हैं और एक बार जल्दी जल्दी से क्विक रिवीजन कर सकते हैं। अगर दोस्तों आज की इस वीडियो में आपने, आज के इस Mock Test में आपने सिक्सटी फाइव प्लस स्कोर कर दिया तो दोस्तों आपकी सिलेक्शन पक्की है। इसमें जो हमने लेवल रखा है वो काफ़ी मॉडरेट, मॉडरेट लेवल इसमें हमने रखा है प्रश्नों का। दोस्तों चलिए शुरू करते हैं पहले प्रश्न से, और इंग्लिश सेक्शन से ये प्रश्न रहने वाला है और हम जल्दी जल्दी प्रश्नों को डिस्कस करेंगे क्योंकि अस्सी क्वेश्चन बहुत ज़्यादा होते हैं। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं पहले प्रश्न से। पहला प्रश्न में है दोस्तों, इसमें आपको एरर फाइंड करना है, कौन से ऑप्शन में एरर है। तो वाक्य है दोस्तों, on Sundays I prefer reading than going out visited my friends. तो आपको बताना है इनमें से कहाँ पे एरर है या फिर कोई एरर नहीं है, तो डी ऑप्शन चूज करना है। तो दोस्तों इसमें जो एरर है वो है आपके पार्ट सी में, ऑप्शन जो सी है वो सही हो जाएगा। दोस्तों प्रेफर जो है यह टू को फॉलो करता है, तो then के स्थान पर टू का प्रयोग किया जाएगा, तो इसके सी पार्ट में एरर है। अगला प्रश्न है, myself and Roshni will take care of the event on Sunday. तो आपको बताना है इसमें कौन से पार्ट में एरर है। तो दोस्तों इसका जो पार्ट है ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा, इसके पार्ट ए में एरर है। तो यहाँ पर my self and रोशनी नहीं होगा दोस्तों, यहाँ होगा रोशनी एंड I, तो इसका ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा, इसके ए पार्ट में एरर है। अगला प्रश्न है दोस्तों, the new discovery is dash dash phenomenal. Option है इंडीड, नोबली, ऑलवेज, ब्यूटीफुली। तो दोस्तों अगर आप इस वीडियो की पीडीएफ चाहते हैं तो आप हमारे Telegram Channel को ज्वाइन कर लेना और वहां से आप इसका Mock Test लगवा सकते हैं। अगर आपको वीडियो में दिक्कत है तो इसका ऑप्शन जो दोस्तों ए है वो सही हो जाएगा, इंडीड। और जो Telegram Channel का लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा और वहां से आप ज्वाइन कर लेना। अगला प्रश्न है, only brave deserve dash dash the sorry the dash dash fair, flare, flare या फिर फेयर। तो दोस्तों इसमें only brave deserves the fair, option D correct हो जाएगा, फेयर। और अगर आपको किसी प्रश्न में कन्फ्यूज़न है, दिक्कत आती है दोस्तों, तो आप कमेंट अवश्य कर दें। अगला प्रश्न है, आपको सिनोनिम बताना है दोस्तों, इसमें डेस्टिट्यूट का आपको सिनोनिम बताना है। ऑप्शन है सिक, पुअर, थिन या फिर एंग्री। तो दोस्तों डेस्टिट्यूट का जो सही सिनोनिम हो जाएगा वो हो जाएगा पुअर, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा, पुअर इसका सही सिनोनिम हो जाएगा।
अगला प्रश्न है, आपको डेकोरम का सही सिनोनिम बताना है। ऑप्शन है डिसेंसी, मोडेस्टी, एंजाइटी या फिर स्ट्रेंथ। तो दोस्तों डेकोरम का अर्थ होता है मर्यादा या फिर शिष्टाचार, तो इसका ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा, डिसेंसी जो है इसका सिनोनिम हो जाएगा। अगला प्रश्न है, एंटोनिम बताना है आपको, एड्रॉइड का एंटोनिम बताना है। ऑप्शन है स्किलफुल, ड्राई, क्लमसी, हेल्पफुल। तो दोस्तों एड्रॉइड का जो सही सिनोनिम हो जाएगा वो हो जाएगा क्लमसी। ऑप्शन ए जो सॉरी ऑप्शन सी जो है वो सही हो जाएगा, एड्रॉइड का क्लमसी जो है वो सही एंटोनिम हो जाएगा। अगला प्रश्न है, मैग्नेनिमस का आपको सही एंटोनिम बताना है। ऑप्शन है स्मॉल, जेनरस, नेव या फिर सेल्फिश। तो आपने यहाँ बताना है इसका एंटोनिम जेनरस जो है दोस्तों ये इसका सिनोनिम है, लेकिन इसका जो एंटोनिम हो जाएगा वो हो जाएगा सेल्फिश। ऑप्शन डी जो है वो सही हो जाएगा, सेल्फिश जो है वो इसका सही एंटोनिम हो जाएगा। अगला प्रश्न है, वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन बताना है आपको, opinion contrary to accepted doctrines. तो दोस्तों ऑप्शन है हेरेसी, कंट्रोवर्सी, एडवोकेसी या फिर कन्वेंशन। तो इसका ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा, कंट्रोवर्सी। अगला प्रश्न है दोस्तों, अगला प्रश्न है, a story in which animal और objects speak and give wholesome moral lesson. तो दोस्तों a story in which animal और object speak and give wholesome moral lesson, तो इसको कहा जाता है फेबल। ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा, फेबल। अगला प्रश्न है, इडियम एंड फ्रेज आपको सही मीनिंग बताना है। बैट एंड आईलिड, तो इसका सही अर्थ क्या होगा? तो दोस्तों बैट एंड आईलिड का जो सही अर्थ होगा वो होगा did not show surprise. Option A correct हो जाएगा। अगला प्रश्न है, अप इन द क्रीक, तो आपको इसका सही मीनिंग बताना है। ऑप्शन है in serious difficulties, forced to do very hard work, in a situation of failure, shy और मोडेस्ट। तो इसका सही मीनिंग हो जाएगा अप इन द क्रीक का in serious difficulties. Option A correct हो जाएगा, इन सीरियस डिफिकल्टीज। अगला प्रश्न है, आपको चेंज द वॉइस करना है, इसका वॉइस चेंज करना है। तो दोस्तों लेट अस हेल्प हिम का आपको वॉइस चेंज करना है, एक्टिव से पैसिव वॉइस बनाना है। तो ऑप्शन है let him help us, let he is helped, let he be helped या फिर let him be helped by us. तो इसका ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा, let him be helped by us. Option जो दोस्तों डी है करेक्ट हो जाएगा।
अगला है दोस्तों शट द डोर, तो इसका आपको वॉइस चेंज करना है। तो इसका शट द डोर का जो वॉइस सही चेंज हो जाएगा, चेंज ऑफ वॉइस हो जाएगा, वो हो जाएगा let the door be shut. Option जो सी है वो सही हो जाएगा। तो दोस्तों चेंज ऑफ वॉइस में वर्ब की थर्ड फॉर्म का इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन शट की जो थर्ड फॉर्म होती है वो शट ही होती है। अगला प्रश्न है, तो आपको इसमें इनकरेक्टली स्पेल्ड बताना है दोस्तों, जिसकी स्पेलिंग जो है रॉन्ग दी हुई है, आपने वो चूज करना है। एक्यूसेंस, एलिनेट, बेलिजरेंट या फिर सेबोटेज। तो इसमें जो रॉन्ग स्पेलिंग है दोस्तों वो है सेबोटेज की, यहाँ पर डबल बी की जगह सिंगल बी का इस्तेमाल किया जाएगा। अगला प्रश्न है एल्यूमिनियम सिमेट्री रिकमेंडेड सैटेलाइट, तो आपको इसमें बताना है कि रॉन्गली स्पेल्ड कौन सा वर्ड है। दोस्तों जो रॉन्गली स्पेल्ड वर्ड है वो है इसमें एल्यूमिनियम, तो ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। इसमें दोस्तों डबल एल की जगह सिंगल एल का इस्तेमाल किया जाएगा। अगला प्रश्न है, साइंस सेक्शन यहाँ से शुरू होती है। प्रश्न है फर्स्ट सेवनटीन प्रश्न है, ऑटोमोबाइलों में हाइड्रोक्लोरिक ब्रेकों के कार्यकरण पर निम्नलिखित में से कौन सा सिद्धांत लागू होता है? दोस्तों हाइड्रोलिक ब्रेक जो हैं ये कार्य करती हैं पास्कल नियम पर, तो ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा, Pascal law, option C correct हो जाएगा। अगला प्रश्न है, किलोवाट घंटा एक यूनिट है, तो आपने बताना है दोस्तों किलोवाट घंटा है किसका यूनिट है? तो ये यूनिट है दोस्तों ऊर्जा का, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। और बात करें वॉट की तो वो है शक्ति का। अगला प्रश्न है, किसी वस्तु का अपवर्तित और आभासी प्रतिबिंब प्राप्त करने के लिए प्रयोग किया जाता है। तो किसी वस्तु का दोस्तों अपवर्तित और आभासी प्रतिबिंब प्राप्त करने के लिए अवतल दर्पण का इस्तेमाल किया जाता है, ऑप्शन सी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, प्रकृति में सबसे सशक्त बल है। तो दोस्तों प्रकृति में सबसे सशक्त बल जो है नाभिकीय बल है, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। दोस्तों इस प्रश्न में मुझे कन्फ्यूजन है, मुझे यहाँ पर गुरुत्वीय बल भी इसका आंसर लग रहा है, लेकिन आपको अगर श्योर पता है तो आप कमेंट अवश्य करें। अगला प्रश्न है कि मैक्सिन, डीडीटी और ब्लीचिंग पाउडर किसके यौगिक हैं? दोस्तों मैक्सिन, डीडीटी और ब्लीचिंग पाउडर जो हैं ये यौगिक हैं क्लोरीन के, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा, क्लोरीन, क्लोरीन इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है दोस्तों, ब्लू बेबी सिंड्रोम किन लवणों के कारण होता है? तो दोस्तों ब्लू बेबी सिंड्रोम जो है ये होता है, ऑप्शन है आपके सल्फेट, क्लोराइड, कार्बोनेट या फिर नाइट्रेट। तो इसका उत्तर जो है ऑप्शन डी सही हो जाएगा, नाइट्रेट के लवणों के कारण होता है ब्लू बेबी सिंड्रोम।
अगला प्रश्न है, शुद्ध चीनी में कौन सा तत्व उपस्थित नहीं है? दोस्तों जो शुद्ध चीनी है इसमें जो उपस्थित तत्व नहीं है वो है नाइट्रोजन। ऑप्शन सी जो है वो सही हो जाएगा। दोस्तों आपको शुगर का केमिकल फॉर्मूला पता है तो आप कमेंट करके बताएं। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा तत्व सर्वाधिक विद्युत ऋणात्मक है? फ्लोरीन, सोडियम, क्लोरीन या फिर ऑक्सीजन। तो सबसे जो विद्युत ऋणात्मक है वो है फ्लोरीन। ऑप्शन एक करेक्ट हो जाएगा। और दोस्तों जो फ्लोरीन है आप इसका एटॉमिक नंबर कमेंट करके बताएं। अगला प्रश्न है, विद्युत तापी साधन के लिए तापी घटक बनाने के लिए जिस मिश्र धातु का प्रयोग किया जाता है वह कौन सी है? तो दोस्तों जो हीटर वगैरह के जो तार बने होते हैं वो आपको पता होगा नाइक्रोम के बने होते हैं। तो विद्युत तापी साधन के लिए नाइक्रोम का इस्तेमाल किया जाता है। ऑप्शन सी सही हो जाएगा, नाइक्रोम। अगला प्रश्न है, धातुओं में पृष्ठ पर एक उपयुक्त तरंगदैर्ध्य का प्रकाश पड़ने पर इलेक्ट्रॉनों के उत्प्रेक्षण की परिघटना को क्या कहते हैं? तो इसको कहा जाता है दोस्तों प्रकाश का वैद्युत प्रभाव। ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा, प्रकाश का वैद्युत प्रभाव। ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा, प्रकाश का वैद्युत प्रभाव। अगला प्रश्न है दोस्तों, सिस्टोलिक एवं डायस्टोलिक प्रेशर के अंतर को किस नाम से जाना जाता है? ऑप्शन है नाड़ी दाब, शिरा दाब, धमनीय दाब या फिर फुसफुसीय दाब। तो दोस्तों सिस्टोलिक एवं डायस्टोलिक प्रेशर के अंतर को जाना जाता है नाड़ी दाब के नाम से। ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा, नाड़ी दाब। अगला प्रश्न है, मानव शरीर में निम्नलिखित में से किसमें अतिरिक्त रक्त भंडारित रहता है जहां से कमी होने की स्थिति में रक्त का मोचन होता है? तो ये होता है दोस्तों प्लीहा में, स्प्लीन में। ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा, प्लीहा। अगला प्रश्न है, पीयूष ग्रंथि का नियंत्रक कौन है? तो दोस्तों ऑप्शन है पीनियल, हाइपोथैलेमस, थायराइड या फिर एड्रिनल ग्रंथि। तो पीयूष ग्रंथि का जो नियंत्रक है वो है हाइपोथैलेमस। ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। अगला है, नर में गौण लैंगिक लक्षण उत्पन्न करने वाला हार्मोन कौन सा है? दोस्तों जो नर हैं उनमें जो गौण लैंग-, लैंगिक लक्षण है उत्पन्न करने वाला हार्मोन है वो है टेस्टोस्टेरोन। ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा, टेस्टोस्टेरोन। अगला प्रश्न है, नर में परिवार नियोजन हेतु प्रयुक्त है। तो दोस्तों नर में जो परिवार नियोजन हेतु प्रयुक्त है वो है वेजेक्टोमी। ऑप्शन ए जो है वो सही हो जाएगा, वेजेक्टोमी। दोस्तों जो वेजेक्टोमी है ये पुरुषों की नसबंदी को कहा जाता है और ट्यूबेक्टोमी जो है वो स्त्रियों की नसबंदी को कहा जाता है। अगला प्रश्न है, सुजाक रोग का संक्रमण किसके द्वारा होता है?
सुजाक रोग का जो संक्रमण होता है ये होता है बैक्टीरिया के द्वारा, जीवाणु के द्वारा। ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा, जीवाणु। दोस्तों अगर अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए और हमारे चैनल को भी अवश्य सब्सक्राइब कर दें। अगला प्रश्न है, फुसफुसों में कार्बन डाइऑक्साइड युक्त रुधिर आता है। तो दोस्तों फुसफुस में कार्बन डाइऑक्साइड जो युक्त रुधिर है ये आता है हृदय के दाहिने निलय से। ऑप्शन जो इसका सी है वो सही हो जाएगा, हृदय के दाहिने निलय से। अगला प्रश्न है, वे कौन सी धातु है जो अपने ही ऑक्साइड की परत से सुरक्षित हो जाती है? तो दोस्तों ऑप्शन है गोल्डन, आयरन, एल्यूमिनियम या फिर सिल्वर। तो दोस्तों आयरन धातु जो है वो अपने ही ऑक्साइड से सुरक्षित हो जाती है। ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, लौह अयस्क से लौह के विनिर्यास में कौन सी प्रक्रिया सम्मिलित होती है? तो दोस्तों लौह अयस्क से लौह के विनिर्यास में अपचयन प्रक्रिया शामिल होती है। ऑप्शन बी सही हो जाएगा, अपचयन। अगला प्रश्न है, सीमेंट सामान्यतः किसका मिश्रण होता है? तो दोस्तों जो सीमेंट होता है ये मिश्रण होता है कैल्शियम सिलिकेट और कैल्शियम एल्यूमिनेट का। ऑप्शन ए सही हो जाएगा, कैल्शियम सिलिकेट और कैल्शियम एल्यूमिनेट। अगला प्रश्न है, अब रीजनिंग के प्रश्न यहाँ से शुरू हुए हैं। तो दोस्तों मैं प्रश्नों को सॉल्व नहीं करूँगा, मैं आपको सीधा इसका आंसर बताऊंगा। प्रश्न है, चालीस लड़कों की किसी पंक्ति में मनीष का स्थान दाईं छोर से चौदहवां है, बाईं छोर से उसका स्थान क्या होगा आपने बताना है। तो आप वीडियो को पॉज करके इसका आंसर सॉल्व कर सकते हैं। मैं इसका सीधे आपको उत्तर बताऊंगा। तो इसका जो सही उत्तर हो जाएगा वो हो जाएगा सत्ताईसवां, ऑप्शन जो डी है वो सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, यदि किसी सांकेतिक भाषा में अर्थक्वेक को इस तरह लिखा जाता है तो उसी भाषा में इक्वेट को किस प्रकार लिखा जाएगा? तो दोस्तों इक्वेट को इस कोडिंग में लिखा जाएगा M N J O P M. तो इसका ऑप्शन ए सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा एक ऐसा है जो अन्य से भिन्न है? तो दोस्तों इसमें तीन जो होंगे वो किसी तरह समान होंगे लेकिन एक भिन्न होगा। तो आपको बताना है इनमें से कौन डिफरेंट है। दोस्तों इसमें जो डिफरेंट हो जाएगा वो हो जाएगा जे के एल, ऑप्शन ए जो है वो सही हो जाएगा, जे के एल। अगला प्रश्न है एनालॉगी से, अगर दोस्तों पाठ जो कपास है इसका संबंध गठरी से है तो आपने बताना है इसमें इससे मिलता जुलता कौन सा है। तो दोस्तों इसमें जो मिलता जुलता है वो है अनाज का बोरा। तो इसका ऑप्शन जो बी है वो सही हो जाएगा, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा।
अगला प्रश्न है, एक घड़ी पंद्रह मिनट प्रतिदिन आगे हो जाती है, बारह बजे इस घड़ी का सही समय मिलान किया जाता है, अगले दिन चार बजे इस घड़ी द्वारा दर्शाया गया समय क्या होगा? तो दोस्तों पंद्रह मिनट जो है ये घड़ी प्रतिदिन आगे हो जाती है, तो आपने बताना है कि बारह बजे इस घड़ी का सही समय क्या होगा। दोस्तों इसका क्या समय होगा आपने बताना है। अगला प्रश्न है दोस्तों, पीएस, अगर पीएस को डीजी लिखा जाता है तो दोस्तों इसके समान कौन सा ऑप्शन होगा? ऑप्शन है F H, J L, C E, T R, K M, O Q, E H, T W. तो दोस्तों इसका जो सही आंसर होगा वो होगा option D, E H T W. Option D जो है वो सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है दोस्तों, अगर कलम लेखक से संबंधित है तो आपने बताना है बल्लेबाज किससे संबंधित है। तो काफ़ी आसान प्रश्न है दोस्तों, इसका आप कमेंट करके बताएं, काफ़ी आसान प्रश्न है। अगला प्रश्न है, इनमें से कौन सा भिन्न है? ऑप्शन है T I K, T I H, I T S, N I T K. तो आपने बताना है इसमें कौन सा भिन्न है। तीन समान है लेकिन एक डिफरेंट है। जो डिफरेंट है दोस्तों वो है टी आई के, ऑप्शन ए सही हो जाएगा, टी आई के। अगला प्रश्न है, पी क्यू आर और पाँच कैरम खेल रहे हैं जिसमें P Q, P Q, P R और एस क्यू भागीदार हैं। एस आर के दाईं ओर है जिसका मुख पश्चिम की ओर है, तो ए का मुख किस दिशा में है तो आपने बताना है। तो दोस्तों इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा, दोस्तों इस प्रश्न में ही गड़बड़ है, यहाँ पर इस प्रश्न में कंफ्यूजन है, इस प्रश्न को हम छोड़ देते हैं। अगला प्रश्न है, वर्ष उन्नीस सौ छियानवे में गणतंत्र दिवस शुक्रवार को मनाया गया था, वर्ष दो हज़ार में स्वतंत्रता दिवस किस दिन मनाया गया? ऑप्शन है बृहस्पतिवार, मंगलवार, बुधवार, शुक्रवार। तो दोस्तों वर्ष दो हज़ार में जो स्वतंत्रता दिवस है वो मनाया गया मंगलवार को, ऑप्शन बी सही हो जाएगा, मंगलवार। अगला प्रश्न है, रजनीश अपने घर से निकलकर चालीस मीटर पूर्व की ओर चलता है, फिर दाएं मुड़कर पैंतीस मिनट चलने के बाद बाएं मुड़ जाता है, अब किस दिशा की ओर वह जा रहा है? तो उसकी दिशा होगी दोस्तों पूर्व, तो ऑप्शन बी सही हो जाएगा, पूर्व। अगला प्रश्न है, गरिमा का परिचय देते हुए राकेश ने कहा कि उसके पिताजी मेरे पिताजी के इकलौते पुत्र हैं, तो आप बताइए कि राकेश गरिमा से किस प्रकार संबंधित है? दोस्तों राकेश का गरिमा से संबंध होगा पिता का, ऑप्शन डी जो है वो सही हो जाएगा, पिता।
अगला प्रश्न है, लड़कियों की एक पंक्ति में बीणा आरंभ से बारहवीं और अंत से उन्नीसवीं है। लड़कियों की एक अन्य पंक्ति में सुनीता आरंभ से चौदहवीं है और अंत से बीसवीं, तो दोनों पंक्तियों में कुल मिलाकर कितनी लड़कियां हैं? दोस्तों दोनों पंक्तियों में जो कुल मिलाकर लड़कियां हो जाएंगी वो हो जाएंगी सिक्सटी थ्री। ऑप्शन जो सी है वो सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, यदि पुस्तक को घड़ी कहें, घड़ी को बैग और बैग को शब्दकोश और शब्दकोश को खिड़की कहें तो पुस्तकें ले जाने के लिए किसे प्रयुक्त करेंगे? दोस्तों पुस्तक को किसमें ले जाया जाता है? बैग में। तो दोस्तों बैग को शब्दकोश, तो इसका ऑप्शन जो डी है वो सही हो जाएगा, शब्दकोश इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, आपको इनमें विषम चुनना है, मील, लीटर, गज या फिर सेंटीमीटर। दोस्तों इसमें जो विषम हो जाएगा वो हो जाएगा लीटर। ऑप्शन जो बी है वो सही हो जाएगा, लीटर। दोस्तों जो बाकी हैं इसमें वो दूरी के मात्रक हैं, दूरी मापी जाती है, लेकिन जो लीटर है इससे क्वांटिटी मापी जाती है। अगला प्रश्न है, ए बी सी डी और ई पांच नदियां हैं। ए बी से छोटी है मगर ई से लंबी है, सी सबसे लंबी है और डी बी से बहुत छोटी है और ए से कुछ लंबी है। तो आपने बताना है सबसे छोटी नदी कौन सी है। तो दोस्तों इनमें से जो सबसे छोटी नदी हो जाएगी वो हो जाएगा, इसका जो ऑप्शन डी है वो सही हो जाएगा। ई जो है वो सबसे छोटी है, ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। अब जो दोस्तों शुरू हुए हैं वो H P G के के प्रश्न शुरू हुए हैं, तो एच पी जी के से ये प्रश्न रहने वाला है। तो आपको बताना है नूरपुर का प्राचीन नाम क्या था। तो नूरपुर का प्राचीन नाम जो था ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा, धमेरी नूरपुर का सही नाम था। अगला प्रश्न है, स्पीति घाटी का अंतिम गांव कौन सा है? तो दोस्तों स्पीति घाटी का अंतिम गांव जो है इसका जो ऑप्शन है इनमें से जो ऑप्शन सी है वो सही हो जाएगा, लोसर गांव स्पीति घाटी का अंतिम गांव है। अगला प्रश्न है, हिमाचल प्रदेश के किस जिले में सबसे कम गांव हैं? जो सबसे कम गांव हैं आपको बताना है किस ज़िले में है। सबसे कम गांव जो है दोस्तों वो है कुल्लू ज़िले में। ऑप्शन सी जो है वो सही हो जाएगा, कुल्लू इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, हिमाचल प्रदेश पुलिस प्रशिक्षण केंद्र कहाँ है? दोस्तों हिमाचल प्रदेश का आपको बताना है पुलिस प्रशिक्षण केंद्र कहाँ है। तो ये आप HP police constable exam की तैयारी कर रहे हैं तो ये आपके लिए काफ़ी आसान प्रश्न हो जाएगा। HP Police प्रशिक्षण केंद्र जो है वो है ड्रो में। ऑप्शन, ऑप्शन इसका बी जो है वो सही हो जाएगा, ड्रो में है दोस्तों, कांगड़ा के ड्रो में। अगला प्रश्न है, हिमाचल प्रदेश में पर्वतारोहण संस्थान कहाँ है?
पर्वतारोहण संस्थान जो है ये है दोस्तों मनाली में। ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा और इसकी स्थापना 1961 में हुई थी। अगला प्रश्न है, हिमाचल प्रदेश उच्च न्यायालय कहाँ पर स्थित है? तो काफ़ी आसान प्रश्न है। जो एचपी का हाई कोर्ट है दोस्तों वो है शिमला में। ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। अगर बात करते जगह की दोस्तों शिमला में, तो वो है रॉबिन्सवुड में। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन हिमाचल प्रदेश का मुख्यमंत्री नहीं रहा? ऑप्शन है प्रेम कुमार धूमल, वीरभद्र सिंह, शांता कुमार, श्री सत्यप्रकाश ठाकुर। दोस्तों इसमें जो मुख्यमंत्री नहीं रहे वो थे श्री सत्यप्रकाश ठाकुर। ऑप्शन डी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, 1950 के पुनर्गठन से पूर्व कोटगढ़ तथा कोटखाई क्षेत्र किस राज्य में आते थे? तो 1950 के पुनर्गठन से पूर्व दोस्तों कोटगढ़ और कोटखाई जो थे ये आते थे पंजाब के अंतर्गत। ऑप्शन सी सही हो जाएगा, सॉरी डी सही हो जाएगा, पंजाब के अंतर्गत आते थे। अगला प्रश्न है दोस्तों, केलांग सुंदरी निम्न में से क्या तात्पर्य है, यानी कि केलांग सुंदरी क्या है? पर्वत चोटी, झरना, सब्जी या फिर शिल्पकला। तो जो केलांग सुंदरी है वो है एक पर्वत चोटी। ऑप्शन ए सही हो जाएगा इसका, पर्वत चोटी। अगला प्रश्न है, लाहौल घाटी व स्पीति घाटी निम्न में कौन सा दर्रा जोड़ता है? तो इन आपको बताना है इन दोनों घाटियों को कौन सा दर्रा जोड़ता है। तो लाहौल स्पीति और स्पीति घाटी को जो दर्रा जोड़ता है वो जोड़ता है कुंजुम दर्रा। ऑप्शन बी जो है वो सही हो जाएगा, कुंजुम दर्रा जोड़ता है इन दोनों घाटियों को। अगला प्रश्न है, बलह घाटी किस जिले में स्थित है? तो दोस्तों ऑप्शन कुल्लू, मंडी, बिलासपुर, कांगड़ा। तो जो बलह घाटी है ये है आपके मंडी डिस्ट्रिक्ट में। ऑप्शन बी सही हो जाएगा। और दोस्तों यह सबसे उपजाऊ घाटी है हिमाचल की। अगला प्रश्न है, चोबिया यात्रा मार्ग किसके मध्य स्थित है? ऑप्शन है स्पीति, कुल्लू, चंबा, पांगी, भरमौर पांगी या फिर लाहौल भरमौर। तो जो चोबिया यात्रा मार्ग है ये है दोस्तों लाहौल और भरमौर के बीच में। ऑप्शन डी सही हो जाएगा, लाहौल और भरमौर इसका उत्तर हो जाएगा। अब जो है दोस्तों इंडियन जीके के प्रश्न शुरू हुए हैं। फर्स्ट प्रश्न है इंडियन जीके का, महमूद गजनी किस वंश का शासक था? तो आपको बताना है वो किस वंश से संबंधित था। ऑप्शन है यामिनी, तुगलक, गुलाम या फिर इनमें से कोई नहीं। तो जो मोहम्मद गजनी था दोस्तों वो था यामिनी वंश का। ऑप्शन ए सही हो जाएगा।
अगला प्रश्न है, भगवान महावीर का प्रथम शिष्य कौन था या फिर कौन थे? ऑप्शन है जामली, जमाली, यसूद, प्रभास या इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों भगवान महावीर के जो प्रथम शिष्य थे वो थे उनके दामाद जाम जमाली। तो ऑप्शन ए जो है वो सही हो जाएगा, जमाली। उनकी बेटी का नाम था प्रिय दर्शना, दर्शना या फिर प्रियदर्शिका। अगला प्रश्न है, तैमूर लंग ने किस वर्ष भारत पर आक्रमण किया? तो दोस्तों जो तैमूर लंग था उसने किस वर्ष भारत पर आक्रमण किया था आपने बताना है। तो दोस्तों तैमूर लंग जो था इसने भारत पर आक्रमण किया था तेरह सौ अठानवे ईस्वी में। ऑप्शन सी जो है वो सही हो जाएगा, तेरह सौ अठानवे। अगला प्रश्न है, नंद वंश का संस्थापक कौन था? तो दोस्तों जो नंद वंश था आपने बताना है इसका संस्थापक कौन था, जिसको जो उखाड़ फेंका गया था दोस्तों चंद्रगुप्त मौर्य के द्वारा। इसका अंतिम जो शासक था वो था धनानंद और दोस्तों जो संस्थापक थे वो थे महापद्मनंद। तो यहाँ पर महानंदनी लिखा है दोस्तों, लेकिन जो नंद वंश का संस्थापक थे वो थे महापद्मनंद। तो इन ऑप्शन में से इनमें से कोई नहीं इसका सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा पहला भारतीय उत्पाद था जिसे सुरक्षित भौगोलिक चिन्ह यानी कि दोस्तों जीआई टैग प्राप्त हुआ था? आपने बताना है किस भारतीय उत्पाद को पहला जीआई टैग प्राप्त हुआ था। तो ये प्राप्त हुआ था दोस्तों दार्जिलिंग चाय को। ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा, दार्जिलिंग चाय इसका सही आंसर हो जाएगा। 1999 में प्राप्त हुआ था शायद। अगला प्रश्न है, तुमकुर नामक स्थान पर भारतीय भौगोलिक सर्वेक्षण ने सोने के भंडार का पता लगाया है, तो आपने बताना है ये तुमकुर जो है किस राज्य में स्थित है। ऑप्शन है आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, तमिलनाडु या फिर महाराष्ट्र। तो जो तुमकुर है दोस्तों ये है कर्नाटक में, तो ऑप्शन इसका बी जो है वो सही हो जाएगा, कर्नाटक में। अगला प्रश्न है, कंदलेरू बांध किस राज्य में स्थित है आपको बताना है। ऑप्शन है केरल, महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, गोवा। तो जो कंदलेरू महा सॉरी बांध है, जो कंदलेरू बांध है ये है आपके दोस्तों आंध्र प्रदेश में। ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा, आंध्र प्रदेश। अगला प्रश्न है, राजस्थान की झमरकोतरा खदान किस खनिज के लिए प्रसिद्ध है? तो दोस्तों जो राजस्थान की झमरकोतरा खदान है ये प्रसिद्ध है रॉक फास्फेट के लिए। ऑप्शन सी सही हो जाएगा, रॉक फास्फेट। तो दोस्तों मुँह अगला प्रश्न जो है, आपने बताना है भारत के कितने राष्ट्रपति निर्विरोध चुने गए हैं। ऑप्शन है वन टू फोर थ्री। तो भारत के अभी तक दोस्तों केवल दो राष्ट्रपति निर्विरोध चुने गए हैं, तो ऑप्शन बी जो है वो सही हो जाएगा। और दोस्तों वो चुने गए हैं डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद और नीलम संजीवा रेड्डी। तो दोस्तों अगर अभी तक भी आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए दोस्तों, काफ़ी मेहनत करी है इस वीडियो को बनाने में। अगला प्रश्न है, भारत के संविधान का कौन सा अनुच्छेद यह कहता है कि सभी सार्वजनिक जगहें सभी नागरिकों के लिए हैं? दोस्तों ऐसा कौन से अनुच्छेद में कहा गया है? तो ये कहा गया है दोस्तों कि सार्वजनिक जगहें जो हैं वो सभी नागरिकों के लिए है, ये आर्टिकल फिफ्टीन टू में, तो ऑप्शन ए जो है वो सही हो जाएगा अनुच्छेद पंद्रह दो में। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान की व्याख्या करने वाली अंतिम संस्था कौन सी है? तो दोस्तों भारतीय संविधान की अंतिम जो व्याख्या करने वाली अंतिम संस्था है वो है सुप्रीम कोर्ट। ऑप्शन ए जो है वो सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान की प्रांतीय संविधान समिति के अध्यक्ष कौन थे? ऑप्शन है जवाहरलाल नेहरू, वल्लभ भाई पटेल, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, श्यामा प्रसाद मुखर्जी। तो जो प्रांतीय संविधान समिति के अध्यक्ष थे वो थे सरदार वल्लभ भाई पटेल। ऑप्शन बी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है दोस्तों, भारतीय दंड संहिता की धारा तीन सौ पचहत्तर जो है वो किससे संबंधित है? तो जो धारा तीन सौ पचहत्तर है दोस्तों, आपने अक्सर खबरों में सुनता रह सुनते रहते होंगे, काफ़ी बार धारा तीन सौ पचहत्तर के बारे में बोला जाता है, हर दिनों एक न एक केस इससे संबंधित होता ही है। तो ये है दोस्तों बलात्कार से, ऑप्शन डी जो है वो सही हो जाएगा, बलात्कार। अगला प्रश्न है, राज्यपाल को हटाने के लिए राष्ट्रपति को किसकी सलाह की आवश्यकता होती है? दोस्तों जो राज्यपाल है वो राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत जो अपना स्थान है वो ग्रहण करता है, तो दोस्तों उसको हटाने के लिए किसी की भी सलाह की आवश्यकता नहीं होती है। ऑप्शन डी जो है वो सही हो जाएगा, इनमें से कोई नहीं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस केंद्र शासित प्रदेश पर एक राज्यसभा सीट है? ऑप्शन है दमन और दीव, दादरा नगर हवेली, लक्षद्वीप या फिर पुडुचेरी। तो दोस्तों जो केंद्र शासित प्रदेश हैं उनमें दो केंद्र शासित प्रदेशों के पास राज्यसभा की सीट्स हैं, एक है पुडुचेरी और एक है दिल्ली। तो इसका ऑप्शन डी सही हो जाएगा, पुडुचेरी।
अगला और दोस्तों अंतिम प्रश्न है इस वीडियो का, कौन सी लोकसभा सर्वाधिक कम समय के लिए चली? तो दोस्तों ऑप्शन है नौवीं, दसवीं, ग्यारहवीं, बारहवीं। तो दोस्तों सबसे कम समय तक जो चली थी वो चली थी बारहवीं लोकसभा। ऑप्शन डी जो है वो सही हो जाएगा। तो दोस्तों शायद यह 1998 या 99 का समय था, कन्फर्म नहीं है दोस्तों, पर शायद इसी लाइन में थी। तो दोस्तों कैसी लगी आपको आज की वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताएं और आपका कितना स्कोर रहा वो भी कमेंट करके बताएं। और दोस्तों बाकी आपके एग्ज़ाम के लिए बेस्ट ऑफ लक, काफ़ी अच्छे से अपने एग्ज़ाम को अटेम्प्ट करना और बेस्ट स्कोर करना। तो दोस्तों thanks for watching, God bless you all.